सो गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है और आपको यहाँ पर call of duty जो warzone है मोबाइल गेम, अगर आपको प्ले स्टोर के अंदर कुछ इस तरह से दिखाता है your device is not compatible with this version. और कुछ लोगों को यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पर अगर आप डायरेक्टली प्ले स्टोर के अंदर इसको सर्च करने का ट्राई करेंगे तो यहाँ पर जो है ये गेम आएगी भी नहीं, ठीक है। अगर आप डायरेक्टली सर्च करने का ट्राई करेंगे तो यहाँ पर आपको आएगी भी नहीं। मैं आपको दिखाता हूँ सर्च करके call of duty warzone, तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं यहाँ पर नहीं आई है। तो अगर आप लाना भी चाहते हैं तो कैसे लाएंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको क्रोम ब्राउज़र में आना है, यहाँ पर आने के बाद सर्च करना है call of duty warzone. यहाँ पर आने के बाद देख सकते हैं ये आ चुका है गूगल प्ले। इंस्टॉल पर आप क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली रिडायरेक्ट हो जाएंगे अपने प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पर दिखा रहा है your device is not compatible with this version. तो आपको सबसे पहले क्या करना है, नीचे आना है और अपना मोबाइल का वर्जन चेक करना है कौन सा है, ठीक है। और एक बार गेम कौन सी सुटेबल करती है कौन से वर्जन में वो भी देख लेना है, चेक कर लेना है। तो यहाँ पर आइए अबाउट गेम में, अबाउट गेम में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर देख भी सकते हैं Android ten up to require, ये दिखा सकते हैं रिक्वायर ओ एस एंड्रॉयड टेन, कम से कम एंड्रॉयड टेन वर्जन होना चाहिए आपका मोबाइल का। और उसके बाद जो है अगर आपका छोटा है तो उसमें नहीं चलेगा, अगर कोई छोटा वर्जन है तो। तो सबसे पहले तो एंड्रॉयड वर्जन आपका टेन होना चाहिए, यहाँ पर लिखा भी हुआ है। और उसके बाद आप अपने मोबाइल के वर्जन को अपडेट कर सकते हैं, ये काम आप कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करना है अपने प्ले स्टोर पर, ऐप इन्फो पर आइए। उसके बाद जो है यहाँ पर आप इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। अपने जो प्ले स्टोर का है उसका भी क्लियर ऑल डेटा आपको करना होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। देन उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको जो है यहाँ पर आपको यहाँ पर प्ले स्टोर में आ जाना है। फिर से प्ले स्टोर में आने के बाद ये आपकी एप्लीकेशन है, यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट लिखनी होगी। वो रिपोर्ट क्या है देख लीजिए। आपको यहाँ पर नीचे आना है, ऐप सपोर्ट पर क्लिक करना है। ऐप सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद ईमेल देखने को मिल रहा है, ईमेल पर क्लिक करिए। जैसे ईमेल पर क्लिक कर, क्लिक करेंगे आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे आपके जीमेल पर और यहाँ पर आपको रिपोर्ट लिखनी है। वो रिपोर्ट क्या है यहाँ पर देख लीजिए, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ वो रिपोर्ट आपको क्या लिखनी है। तो ये वो रिपोर्ट है, आपको लिखनी होगी। Dear call of duty team, I am facing a problem in my play store when I try to install code code version the if show error your device is not compatible with this version, my phone has eight G B but जो भी आपकी जितने भी जी बी का मोबाइल है वो आप यहाँ पर लिख दीजिएगा। और नीचे आपको एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर माई कॉन्टैक्ट नंबर, ये आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है, प्लस जो भी आपका कंट्री कोड है उसके हिसाब से आपको लिखना होगा, ठीक है। अपना यहाँ पर लिख देना है ये रिपोर्ट और ऊपर से क्लिक करके सेंड कर देनी है, ठीक है। ये रिपोर्ट सबमिट करने के चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर दी जाएगी। अगर यहाँ पर नहीं होती है तो आपको दो से चार दिन का वेट करना होगा, ऑटोमेटिक आपकी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी, ठीक है। बस आपको वेट ही करना है अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.